Hello everyone, my name is Megha Balani and welcome to all of you. तो बच्चों आज हम करने जा रहे हैं हमारा चैप्टर नंबर एट, जो कि जिसका नाम है Mijbil The Otter. चैप्टर को समझना है, बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है। जैसा कि आपको यहाँ पर एक पिक्चर दिख रही है, ये कौन है? ये है ऑटर, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं? उदबिलाव। ठीक है, अब ये जो एनिमल होता है इसको बेसिकली कैसी ने-, कैसा नेचर चाहिए होता है? इसको चाहिए होता है जैसे बहुत ज़्यादा पानी वानी हो, वहां पर रहना इसको ज़्यादा पसंद आता है। जो ऑटर का नाम रखा है वो रखा गया है मिजबिल। ये किसी ने रखा है, किसने रखा है उसके बारे में बात करेंगे। तो इसका नाम रखा गया मिजबिल, और ये क्या करता है, कहाँ से कैसे आता है और ऑथर इस चीज को कैसे बता रहे हैं, जिनका नाम है मैक्सवेल। ठीक है, तो मैक्सवेल ने इसको, इस कहानी को खुद से बयां किया है। तो यहाँ के राइटर जो हैं वो भी मैक्सवेल हैं, और यहाँ पर जो पूरा चैप्टर जो बता रहे हैं, वो स्टोरी बता रहे हैं, वो अपनी ही बता रहे हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर एट वन शॉट के रूप में, और ट्राई करेंगे हम इसको बहुत ही अच्छे से और तरीके से समझ लें। आज एक और चीज मैं लेकर आई हूँ, हम यहाँ पर इस चैप्टर के आंसर राइटिंग नहीं करेंगे। जी बिल्कुल, आंसर राइटिंग नहीं करेंगे, हम क्वेश्चन के आंसर्स देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चंस जो है, जैसा कि मैंने बताया था कि ये चैप्टर हमने नहीं किया है, इसलिए मैंने कुछ क्वेश्चंस ही ले लिए ताकि आपको बता सकूं कि आप क्वेश्चन के आंसर किस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है, तो आंसर राइटिंग आज इस चैप्टर की हम नहीं करेंगे। चलिए तो मेन पॉइंट से चैप्टर को शुरू करते हैं, और मैं आपको चैप्टर जो है पॉइंट्स के साथ साथ पूरी स्टोरी भी बताऊंगी ताकि आपको पूरी स्टोरी कंप्लीट समझ में आ जाए कि एग्जैक्टली क्या क्या किस किस तरह से हुआ था। Main points of the story. Point number one, when Maxwell's dog died he became alone with a pet. अब क्या हुआ था, मैक्सवेल जो था उसके पास एक कुत्ता होता था। ठीक है, उस कुत्ते के मरने के बाद क्या हुआ, मैक्सवेल जो है वो अकेला हो गया। उसको आ, समझ में नहीं आ रहा था वो कैसे अपना टाइम निकाले, क्योंकि आ, पेट के बिना, पेट मतलब जो भी हम पालतू रखते हैं उसको पेट बोलते हैं, तो फिर वो कुछ भी हो सकता है, डॉगी हो सकता है, कैट हो सकता है, पेट मीन्स पेट में सारे एनिमल्स आ जाते हैं। तो उसका डॉगी जो था वो डेड हो चुका था। जब डेड हो गया तो उसको लगा कि आ, होता है ना कि हमारे घर पे अगर हमारा कोई पेट होता है और उसकी सडनली डेथ हो जाती है तो फिर हम लोनली फील करते हैं, और लोनली फील करने में फिर हम दूसरा ले लेते हैं डॉगी कि चलो यार दूसरा डॉगी जो है उसको रख लेते हैं। बट यहाँ पर जो मैक्सवेल थे उन्होंने सोचा कि मैं अब इस डॉगी के बदले दूसरा डॉगी ना लेकर के क्या ले लूं, एक ऑटर ले लूं। ठीक है, एक ऑटर को मैं पेट बना के अपने पास रख लूं। बट ऑटर के लिए बहुत अलग-अलग चीज़ें होती हैं, और ये जो ऑथर थे ये कहीं और से थे, तो उसके बारे में चैप्टर में आपको समझ में आएगा। तो जब डॉग उसका डाई हो गया था तब उसने सोचा था कि मुझे क्या करना है, एक पेट जो है मुझे रखना है, क्योंकि पेट के बिना वो क्या था, अधूरा सा था।
अब बात कर रहे हैं कब की, जब वो बता रहे हैं कब की, 1956 की बात बता रहे हैं। In 1956 he travelled a southern Iraq and there he thought of keeping an otter instead of a dog. In 1956 में वो ट्रैवल करके गए थे, कहाँ गए थे? जब उनका डॉग जो है डाइड हो गया था तब वो चले गए थे उन, कहाँ गए थे? इराक गए थे। और वो खुद कहाँ रहते थे? वो खुद रहते थे लंदन में। तो उन्होंने सोच, वो जब ट्रैवल करके गए कहाँ पर, साउथर्न इराक यानी दक्षिणी इराक में जब वो गए, एंड देयर ही, और वहां पर उन्होंने सोचा ऑफ कीपिंग, कीपिंग मतलब रखने का, क्या रखने का, an otter instead of a dog. Instead मतलब बजाय, बजाय डॉग के उन्होंने क्या सोचा कि मैं क्या रख लूं, एक ऑटर रख लूं। तो ये चीज कब हुई थी? 1956 में, जब वो ट्रैवल करके कहाँ गए थे, साउथर्न इराक गए थे। His friend advised him to get an otter in Tigris marshes. They were found in plenty there. उसके साथ क्या हुआ था, जो हमारे जो ऑथर हैं यानी कि मैक्सवेल जो थे, उनके साथ उनके एक फ्रेंड भी गए थे। जब वो दोनों गए तो उसने अपनी बात, जब अपने मन की बात बताई कि भाई मुझे जो है ऑटर लेना है, मुझे ऑटर को रखना है एज अ पेट, तब उनके फ्रेंड ने बोला कि अगर तेरे को देखो ऑटर रखना है ना, तो ऑटर रखने के लिए बहुत अच्छी जगह है जहां पे तेरे को ऐसे ही ऑटर मिल जाएंगे। वो जगह कौन सी थी? वो जगह थी टिग्रिस मार्शेस, यानी कि टिग्रिस के दलदल, ठीक है, मार्शेस मतलब होता है दलदल, <clears throat> टिग्रिस के दलदल। तो उन्होंने उसको बोला कि, उसके फ्रेंड ने उसको बोला कि तुम टिग्रिस के दलदल में जाओगे तो वहां पर तुमको, उसके फ्रेंड ने ऐसी एडवाइस दी उसको, वहां पर उसको बोला कि तुमको वहां पे प्लेनिटी देयर, मतलब वहां पे अनगिनत मिल जाएंगे। प्लेनिटी मतलब कि इतने मिल जाएंगे कि तुम वहां से नॉर्मल है, यूं कुछ भी उठा लो, इस तरह के लगते हैं। अदरवाइज जहां वो थे वहां पर बोला था कि यहाँ पे ऑटर तुमको फिर भी थोड़े से कम मिलेंगे, लेकिन अगर तुम टिग्रिस मार्शल जाओगे तो वहां पर तुम्हें बहुत सारे ऑटर मिलेंगे और वो भरमार में होंगे, तुम कितने भी ले सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट नंबर 4, two Arabs were squatting on the floor and a sack was lying beside them. अब ये पॉइंट कब होता है? जब वो अपने फ्रेंड को बोलता है कि भाई मुझे जो है ऑटर चाहिए, तो उसके फ्रेंड उसको सजेस्ट करते हैं कि तुझे जो है टिग्रिस के वहां पर तुझे बहुत सारे ऑटर्स मिल जाएंगे। अब क्या हुआ था, ये दोनों फ्रेंड जो थे किसी काम से इराक आए थे। अब वो काम करने के लिए क्या हुआ था, कि इनको जो काम मिला था तो इसके फ्रेंड का दोनों का काम था, तो इसके फ्रेंड का काम हो गया था, मतलब कुछ मेल वेल चाहिए थी, वो काम हो गया था, बट जो मैक्सवेल थे उनका काम नहीं हो पाया और उनके फ्रेंड जो हैं चले गए और मैक्सवेल वहीं रह गए, क्योंकि मैक्सवेल को वहां पर जो काम था जो करना था वो कंप्लीट नहीं हुआ था, तो उस चक्कर में उसको वहां पर रहना था। तो मेल का जवाब नहीं आया तो उन्होंने क्या किया, जो मैक्सवेल था उसने कॉल किया। तो जहां पहले के टाइम में क्या होता था, कॉल करने के लिए ऐसा नहीं कि आज के टाइम के बस बटन दबाया और फोन पे बात कर ली, नहीं, पहले क्या होता था बुकिंग करानी पड़ती थी कि हाँ भाई हमको नेक्स्ट डे जो है बात करनी है, तो 24 घंटे के बाद आपको आपका नंबर मिलता था कि हाँ भाई अब आपकी बुकिंग हो गई है, अब आप बात कर सकते हो। तो मैक्सवेल को मेल से काम नहीं हो रहा था, उसका जवाब नहीं आता था, तो उसने कॉल करने की बात की। जब कॉल करने के लिए उसको रुकना हुआ तो उसके फ्रेंड ने बोला यार मेरा काम तो हो गया है, मैं जा रहा हूँ, तू यहाँ पे रह लेना। तो ठीक, उसने कहा ठीक है, तो वो वहीं पर ही रहा। अब उसको था कि भाई थोड़े दिन रहना है, मेरा काम हो जाएगा फिर मैं भी चला जाऊंगा। उसी बीच क्या हुआ, दो अरब्स यानी दो इराक में जो लोग रहते हैं उनको अरब कहा है, तो दो अरब जो थे वो बैठे थे कैसे, स्क्वाटिंग मतलब कि आलती पालती मार करके बैठे थे ऑन द फ्लोर, फ्लोर पर। And sack was, sack means क्या होता है, बोरी, है ना, जो बोरी होती है ना उसको सैक बोलते हैं। और बोरी जो है वो रखी हुई थी बिसाइड्स देम, यानी कि उनके बगल में। बिसाइड्स मीन्स होता है बगल में, किनके, उन दो जो, जो अरब आए थे ना उनके बगल में क्या रखी हुई थी, एक बोरी रखी हुई थी। और बोरी क्या हो रही थी, ऐसे हिल डुल रही थी। तो ऑथर ने सोचा, मैक्सवेल ने सोचा ये हिल क्यों रही है, बोरी ऐसे ऐसे बार बार हिल रही है, फिर ऐसे हो रही है, फिर ऐसे हो रही है, हिल क्यों रही है। They handed him a note from his friend, it read here is your otter. और फिर जो अरब आए थे ना, जो अर, दोनों अरबी जो थे वो आए और उन्होंने उनको एक नोट दिया और बोला कि ये लो, ये तुम्हारे फ्रेंड ने तुमको नोट तुम्हारे लिए दिया है। और बोरी जो है उनको हाथ में थमा दी और वो नोट जो था वो भी दे दिया। और उस नोट को दिया तो वो नोट कहाँ से था, उसके फ्रेंड के द्वारा था, जो उसका फ्रेंड उसके साथ आया था ना, वो जो चला गया था, उसका काम हो गया था, तो उसने उसके लिए ऑटर का इंतजाम कर दिया था। मैक्सवेल के लिए ऑटर का इंतजाम उसने कर दिया था और उसके लिए उसने दो लोगों को बोल भी था, बोल भी दिया था। और उस बोरी जो हिल डुल रही थी उसमें कौन था, ऑटर था। तो उसके फ्रेंड का वो नोट जो है वो दिया कि हेयर इज योर ऑटर, ये रहा तुम्हारा ऑटर, ठीक है, उदबिलाव बोलते हैं इसको। The narrator named the otter Mijbil. अब नरेटर जो था उसने क्या किया, इसका नाम रखा मिजबिल, क्योंकि साइंटिफिकली इसके बहुत सारे नाम थे जो कि हम क्वेश्चन में, मैंने इस क्वेश्चन में इस, इसको इंक्लूड किया है, बहुत टिपिकल नाम है तो वहां पे हम इसको समझेंगे। मेरे को याद नहीं होता, इतना टिपिकल है तो लिख लिख के याद करना आप लोग, अगर आपको याद करना है तो उसको लिख लिख के याद करना, बहुत अलग टाइप से नाम है, साइंटिफिकली नाम है ना, तो साइंटिफिक नाम है। नरेटर ने जिसका नाम क्या रखा कि उसके नाम में बहुत सारे कंफ्यूजन होते थे, तो उसने उसका नाम क्या रख दिया, मिजबिल उसका नाम रख दिया। In the beginning Mijbil was indifferent but started taking a keen interest in his surroundings.
अब क्या हुआ, अब वो लेकर के आना चाहता था किसको, अपने इस ऑटर को लेकर आना चाहता था, लेकिन अभी वो कहाँ था, अभी भी वो इराक में ही था, क्योंकि उसको वहाँ पर रुकना था जब तक कि उसका काम नहीं हो जाता। तो जब ऑटर देके गए तो ऑटर क्या था, बिगनिंग में, बिगनिंग मतलब कि शुरुआत में कैसा था। अब कभी हमारे पास कोई पेट आ जाएगा तो ऐसा तो कभी नहीं होगा कि एक दिन में ही वो हमारे साथ हमारा फ्रेंड बन जाएगा और बिल्कुल ऐसे रहेगा कि ओहो हम इसके बिना तो रह ही नहीं सकते, ऐसा नहीं हो सकता है। वो जब हम टाइम टू टाइम रहते हैं, वो चाहे एक पेट की क्या बात करें, एक ह्यूमन बीइंग में भी अगर हम बोले तो वहां पर भी ऐसा ही होता है कि अगर आप किसी के घर में रहने जाते हो तो बहुत अटपटा सा लगता है। हम बिल्कुल एक कोने में बैठे होते हैं, किसी से बात नहीं करते हैं, चुपचाप रहते हैं, अपनी, आ, अपनी कुछ बातें जो है वो ठीक से नहीं बता पाते हैं। मतलब जो चाहिए होता है उसके लिए मन में होता है अरे यार ये चीज़ चाहिए, लेकिन बोलते नहीं है कि अरे यार कैसा लगेगा सामने वाले को, जब तक कि नेचर समझ में नहीं आए। तो ऐसे ही ऑटर जो था उसको भी, अ, मिजबिल के, अ, मिजबिल के मतलब मिजबिल बोल रही हूँ, ऑटर को भी उसके साथ रहना था, अ, मैक्सवेल के साथ। तो वो थोड़ा सा कैसा था, थोड़ा सा डिफरेंट तरह से बिहेव कर रहा था। मिजबिल जो था वो इनडिफरेंट, बट धीरे धीरे वो क्या करने लगा, स्टार्ट करने लगा इंटरेस्ट इन हिज सराउंडिंग्स, आसपास की जो चीजें हैं उसमें जो है उसने, अ, इंटरेस्ट लेना शुरू किया कि भाई क्या चीजें हैं, किस तरह की चीजें हैं, क्या क्या चीज से खेल सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं। तो इस तरह से वो, अ, सराउंडिंग मतलब होता है आसपास, ठीक है, आसपास की चीजों में वो इंटरेस्ट लेने लगा। Now next, he came to his bed and remained, uh, he came to his bed and remained sleep on the Maxwell's knees. अब क्या हुआ, स्टार्टिंग में तो क्या हुआ, अब इसके, अ, चैप्टर में जो मैं आपको बता रही हूँ कि क्या हुआ था कि जैसे ही वो आया तो पहले तो क्या होता था, उसके बेड के आसपास भटकता नहीं था कुछ एक दो दिन के लिए, कोने में जाके बैठ जाता था, वहीं जाके सोता था। जैसे ही, अ, मैक्सवेल अंदर एंटर होता था वो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होकर के कोना ढूंढ लेता था। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे वो उसके साथ ने-, नेक्स्ट एक दो दिन में ही वो उसके साथ, अ, थोड़ा कंफर्टेबल हो गया। और जब मैक्सवेल सो रहा था तो वो उसके है-, बेड पर आया और उसको क्या करने लगा, उसको, अ, जो स्लीप करा, जब वो सो रहा था मैक्सवेल तो वो उसके पास में जा करके, अ, उसकी नीज जो है उसके पास जा करके वो भी लेट गया कि उसको भी थोड़ा सा कंफर्ट फील होने लगा और वो जा करके बैठ गया। Like every otter, Mijbil enjoyed splashing water like a hippo. Hippo means क्या होता है? हिप्पो मीन्स होता है दरियाई घोड़ा, ठीक है। ए, अ, जो ऑटर था बाकी ऑटर की तरह ही कैसा था, मिजबिल को एंजॉय अच्छा लगता था, मजा आता था क्या करने में, स्प्लैशिंग। स्प्लैशिंग मतलब होता है फैलाना ना, वाटर को जब हम फैलाते हैं ना, कि जैसे बाल्टी लिया, बाल्टी को ऐसे पानी को अ, फ्लोर पे डाल देते तो उसको स्प्लैशिंग कहते हैं। तो उसको ऐसे स्प्लैशिंग करना, पाल-, पानी को उछालना, ये सब चीजें उसको बहुत अच्छी लगती थी। एग्जैक्टली मीनिंग अगर बोले तो उसको उछालना हो जाएगा।
Water like a hippo, दरियाई घोड़ा जैसे होता है, जैसे वो पानी को ऐसे उछालता है, चारों तरफ फैला देता है, वैसे ही एक ऑटर जैसे होता है, वैसे ही मिजबिल को भी ये सब चीजें बहुत अच्छी लगती थी कि पानी के साथ उसको बहुत मजा आता था। Ten point, Mijbil was successful in screwing up the tap to its flow, its full flow. अब मिजबिल जो था वो क्या करता था, जब ऑथर जो थे यानी कि मैक्सवेल जो थे वो उसको नहलाने के लिए जाता था, उसको पता था कि भाई ऑटर को क्या पसंद है, ऑटर को पसंद है पानी में नहाना, पानी में बैठना, उसको बहुत अच्छा लगता है। तो वो एक आधे घंटे के लिए उसको वहां छोड़ देते थे। फिर धीरे धीरे क्या देखा उन्होंने, उन्होंने देखा कि जो मिजबिल है वो खुद से ही क्या करने में सक्सेसफुल हो गया है, क्या करने में सक्सेस, वो टैप जो है उसके स्क्रू को पूरा खोलने में और पानी को पूरे फ्लो में लाने में वो एक्सपर्ट हो गया था और वो आराम से उस चीज को कर लेता था कि जैसे ही जाता था बाथरूम में और टैप को जो है वो अपने आप से खोल लेता था अच्छे से। तो screwing up the tap to its full flow, ये पूरे फुल फ्लो के साथ उसको स्क्रूइंग अप मतलब घुमा करके पूरा टैप को खोल लेता था। The otter spend most of his time in playing, और ऑटर जो था वो अपना ज्यादातर टाइम जो है खेलने में बिताता था कि पानी में खेल लेता था और भी बहुत सारे गेम्स खेलता था वो, जैसे वो है ना बॉल जो है उसके साथ गेम खेलता था, पिंग पिंग पोंग बॉल जो होती है उसके साथ गेम खेलता था। दूसरा वो ऐसे बैक के तर, बैक के बैक साइड पे टर्न होकर के और ऐसे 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 चलता था। तो बहुत सारी चीजें वो खेलता था और उसको बहुत खेलना बहुत पसंद था और अपना ज्यादातर समय वो खेलने में ही बिताता था। Now next, it was really a difficult job to transport Mijbil from Basra to England. अब आपको एग्जैक्टली बसरा यानी कि जहां जिस जगह वो रहता था, जहां पे वो रह रहा था, जहां पे आया था वो, वहां से उसको कहाँ जाना था, लंदन नहीं था, सॉरी इंग्लैंड है ना, लंदन नहीं इंग्लैंड, इंग्लैंड जाना था उसको। तो बसरा से कहाँ जाना था, इंग्लैंड जाना था। अब बसरा की क्लाइमेट अलग होती है, है ना, और इंग्लैंड थोड़ा सा अलग तरीके से होता है। तो यहां से वहां जाना उसके लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट था। तो यही सबसे बड़ी डिफिकल्ट जॉब थी। प्लस एक पेट को ट्रांसपोर्ट करना वो सबसे ज्यादा डिफिकल्ट है। आपने कभी ऐसा देखा है कि आप प्लेन में अपन कुत्ते बिल्लियों को लेके जा रहे हैं? नहीं लेके जा सकते ना। और कुछ कुछ एयरलाइंस में अगर ऐसा होगा तो वहां पर कुछ अलग कानून होते हैं, लॉज होते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमको करना होता है। तो सबसे बड़ा डिफिकल्ट जॉब यही था कि इसको ट्रांसपोर्ट करवा के ले जाना है, क्योंकि अभी तक मैक्सवेल जो थे वो कहाँ पर बैठे थे, बसरा में थे, और अब उनको यानी इराक के ही एक जगह बसरा जो है वहां पर थे, और अब उनको जाना था वापस कहाँ पर, इंग्लैंड जाना था, क्योंकि उनका काम जो था वो कंप्लीट हो चुका था, तो अब उनको इंग्लैंड जाना था। अब इंग्लैंड जाना था तो उसको ऑटर को भी साथ ले जाना था, तो यही सबसे बड़ी डिफिकल्टी थी।
Mijbil was packed up in a small box. अब उसने क्या किया था कि मिजबिल को, अब उन्होंने बहुत सारी एयरलाइंस में ट्राई किया कि भाई है ना मुझे इसको पैट को ले जाने का परमिशन मिल जाए, लेकिन मोस्टली जो है सबने मना कर दिया। एक जो थी उन्होंने कहा कि हाँ आप ले जा सकते हो, बट आपको क्या करना है, अपने पैट को एक बॉक्स में पैक कर लेना, ताकि बाकी के जो पैसेंजर है, जैसे मान लो कोई, अब आपने डॉगी को ले जाओ और आपकी बगल वाली सीट पे बैठा वाला व्यक्ति को डॉगी से डर लगता है, तो उसने तो पैसे दिए, तो वो थोड़ी ऐसे आराम से क्यों कहेगा कि हाँ हाँ ठीक है ठीक है मेरे को डर लगता है, आप भले बिठा लो। वो अपनी सहूलियत कहेगा, बोलेगा मुझे मेरे को डर लग रहा है तो मैं अपनी फ्लाइट को कैसे एंजॉय करूंगा, मैं कैसे रिलैक्स होकर बैठूंगा। तो इसीलिए वहां पे उन्होंने कहा कि भाई आपको क्या करना है, एक बॉक्स में उसको डाल देना है, बॉक्स में उसको पैक कर लेना, तो इससे क्या होगा, बाकी के जो पैसेंजर्स हैं वो भी कंफर्टेबल रहेंगे। तो मिजबिल जो था उसने उसको क्या किया, एक स्मॉल बॉक्स में उसको मिजबिल को पैक कर दिया। The air hostess was quite friendly and cooperative and suggested uh, keeping the pet on his knees. अब क्या हुआ था, यहाँ से मैं स्टोरी के अंदर और चीजें कनेक्ट कर रही हूँ। अब जब ऐसा हो गया कि भी उसको पैक करके जाना है, तो मिजबिल ने क्या, मैक्सवेल ने क्या किया, मैक्सवेल ने उसको बॉक्स में पैक कर दिया और एक छोटी सी आ, अपने आ, कुछ खाना वाना खाना था उसको, तो उसको खाना खाने के लिए कि भाई अब प्लेन का टाइम होने वाला है, तो उसने सोचा कि मैं कुछ खा पी के आ जाता हूँ। जब वो खा पी के वापस आया तो उसने क्या देखा कि जो मिजबिल था उसके बॉक्स से क्या निकल रहा था, ब्लड निकल रहा था। तो मिजबिल ने क्या कर रखा था, अपने आप को जब वो उस बॉक्स के अंदर था तो उसने अपने आप को हर्ट कर लिया और उस हर्ट करने की वजह से उसको क्या आ गया था, उसको ब्लड निकल रहा था। अब इतना टाइम नहीं था क्योंकि प्लेन जो था वो निकलने वाला था, दस मिनट बचे थे। अब वो दस मिनट में नया बॉक्स कहाँ से लाया उसको पैक करे, तो उसने वही बॉक्स उठा करके वो ले गया। जब बॉक्स उठाकर ले गया तो जैसे ही वो प्लेन प्लेन में बैठने लगा तो एयर होस्टेस जो थी उसको उसने सारी बात बताई कि भाई ऐसी सी बात है, मेरा जो पैट है तो वो उसके अंदर है, बट अभी वो थोड़ा सा हर्ट हो चुका है, उसको ब्लड ब्लड निकल रहा है। तो एयर होस्टेस जो थी वो बहुत अच्छी थी, बहुत ही फ्रेंडली थी, बहुत ही अच्छे स्वभाव की थी और उसने क्या किया, कॉपरेट किया, उसने उसको सहयोग किया और सजेस्ट किया, सुझाव दिया। क्या सुझाव दिया, उसने सुझाव दिया कि आप जो है क्या करें, कीपिंग द पैट, इस पैट को अपनी नीज जो है वहां पर अपने जो घुटने हैं उनके वहां पे उसको बिठा दो। ऐसा उसने उसको सजेस्ट किया कि अपना जो पैट है ना उसको आप ऐसे बॉक्स में मत रखो, इससे उसको और दर्द होगा या परेशानी होगी, आप उसको अपने घुटनों के पास में बिठा दो, ऐसा उसने कहा एयर होस्टेस ने। As the box was opened, Midge, Midge मतलब कि मिजबिल को ही बोला गया है, Midge was out of the box in the flash. और जैसे ही उन्होंने बॉक्स को खोला तो बॉक्स को खोलते क्या हुआ, मिज जो है यानी कि मिजबिल जो है वो धमार से बाहर आया और बाहर आकर के वो यहाँ वहां भागने लगा। क्योंकि ऐसा होता है ना, अब आप चूहे को पैक कर दो चूहेदानी में तो क्या होगा, जैसे ही आप पिंजरा खोलोगे तो वो ऐसे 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 करके भाग जाता है।
अगर डॉगी को अगर आप रखते हो किसी बॉक्स में या कहीं उसके केज में या कहीं पर भी, तो उसको अगर बाहर निकालो, पहले डॉगी को तो केज में रखते नहीं है, लेकिन हाँ अगर मान लो उसको रख दिया या कैट को रख दिया, किसी को भी रख दिया, तो जैसे आप खोलोगे तो वो सबसे पहले अपनी फ्रीडम को एंजॉय करते हैं और यहाँ वहां भागते हैं कि जाएं कहाँ एग्जैक्टली। तो ऐसे ही जो ऑटर था उसको भी जैसे खोला तो धम से भागा और भागते ही यहाँ वहां भागने लगा, ठीक है। तो ये out of the box in a flash, और फ्लैश एकदम से झलक से निकला और यहाँ वहां भागने लगा। 16, Mijbil disappeared and later on it was found beneath the legs of the turbaned Indian. और मिजबिल जो था वो डिसअपियर्ड मतलब कि अदृश्य हो गया, और अदृश्य होकर के क्या हुआ भाई, उसको एकदम से दिखा ही नहीं, ऐसे निकला फुर्ती से कि पता ही नहीं चला कि कहाँ गया। फिर लेटर ऑन इट वॉज, फिर थोड़ी देर के बाद उनको कहाँ दिखा, फाउंड मिला, कहाँ मिला, beneath the legs of the turban Indian. जो टर्बन इंडियन था उसके लेग के पास में जो था वो ऑटर जो था बैठा था। टर्बन यानी कि एक पगड़ी पहना हुआ इंडियन व्यक्ति जो था, उस व्यक्ति के पास में वो ऑटर जो था हमको दिखा कि अरे वो उसके लेग के पीछे के साइड छुपा हुआ है। Maxwell remained in London with Mijbil for nearly a month. Maxwell जो था उसको याद आया कि जो लंदन है विद द मतलब लंदन में उसको उसके साथ रहते हुए कितना टाइम हो गया था, एक महीना हो चुका था। एक महीने से वो दोनों साथ में रह रहे थे। अब क्या हुआ, अब वो जब वहां पे रहा तो उसके साथ अब वो धीरे धीरे घुलने मिलने लगा। जब घुलने मिलने लगा तो बहुत सारी चीजें वो खेलने लगे, गेम्स खेलने लगे। Midge invented his own game with the ping pong ball. और मिजबिल क्या करने लगा, खुद से ही उसने इन्वेंट किया, खुद से ही अपना नए नए गेम उसने बनाए। एक पिंग पोंग बॉल होती है छोटी सी, उस बॉल से वो खुद से ही गेम बनाता था, यहाँ वहाँ खेलता रहता था, उसको पीछे लगा के ऐसे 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 लेटते लेटते पीछे पीछे उसके साथ खेलता था। तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो करता था और एंजॉय करता था और उसको मज़ा आने लगा। किसके साथ, मैक्सवेल के साथ उसको मज़ा आने लगा। मतलब उसको ऐसा नहीं लग रहा था कि वो बोर हो रहा है या उसका मन नहीं लग रहा है, वो आराम से हर चीज़ जो है मैक्सवेल के साथ एंजॉय कर रहा था। आगे next, like school children he would touch every block with his feet and touch every second lamp post. अब क्या हुआ कि वो खेलना खेलता था तो हर एक चीज, जैसे छोटे बच्चे खेलते हैं ना, वैसे ही वो हर एक चीज को छूता रहता था, हर एक चीज को टच करता था। जैसे बच्चे होते हैं क्या करते हैं, छोटे से बच्चे होते हैं वो हर एक चीज को टच करेंगे। आप उनको कितना ही बोल दो कि भाई ये चीज आपको बेटा नहीं टच करनी है, आपके काम की नहीं है, फिर भी करेंगे। जैसे कल फैनी ने किया, उसको पता है भाई हेयर बैंड पहना हुआ है, इस हेयर बैंड को पहन लिया, फिट हो गया ना भाई, अब इसको नहीं टच करने का है, नहीं, बार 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 उसको ऐसे टच किया, टच किया, टच किया, तोड़ दिया। फिर दूसरा पहनाया, वो भी इसको ऐसे ऐसे खेलती रही। बहुत बार बोल दिया कि बेटा नहीं करो, वो एक बार फिट हो गया है, पहन लिया तो उसको टच क्यों कर रहे हो, लेकिन नहीं, उनको हर एक चीज को टच करना होता है। तो ऐसे ही ऑटर जो था वो भी बच्चे की तरह हर एक चीज को अपने फीट से टच करता था और हर एक सेकंड में वो टच कर करके भागता था, फिर जाता था, फिर टच करता था, फिर इस तरह से वो ऐसा लगता था जैसे कि एक छोटा बच्चा है और हर जगह चीजों को करता रह रहा है। तो इस तरह से वो खुद के गेम्स खेलता था, खुद से इंजॉय करने लगा। The average Londoner could not recognize an otter and people started giving wild guesses uh, about him. जो लंदन मतलब कि लंदन के लोग है ना, लंदन मतलब कि लंदन के लोग, ठीक है, लंदन के लोग जो हैं वो क्या करने लगे, जो वहां के लोग थे उन्होंने वो पहचान नहीं सकते थे किसको, रिकॉग्नाइज मतलब कि पहचानना, नहीं पहचानते थे किसको, इस ऑटर को। और फिर वो क्या करने लगे, वो लोग जो है वो स्टार्ट करने लगे, उसको अलग अलग नाम देने लगे, क्योंकि वो कहाँ से आया था, वो इराक से आया था। तो लंदन के लोगों जो जितना ज़्यादा नहीं जानते, जो एवरेज लोग थे उनको नहीं पता था कि ये कौन है, जिनको इतना ज़्यादा बाकी के देशों के बारे में नहीं पता होता है, वहाँ के एनिमल्स के बारे में नहीं पता है। अब हमारे को हमारे सामने कोई लेके आ जाए, जैसे भाई आ, जिनको पता ही नहीं है कि हाँ भाई पोलर बियर ये होता है, तो अगर उनके सामने पोलर बियर रख देंगे तो बोलेगा अरे ये कैसा है, ये किस टाइप का भालू है, सफेद सफेद कहाँ से आ गया, तो उनको नॉलेज नहीं होती। तो ऐसे ही लंदन के कुछ लोग जो थे उनको, उन्होंने कभी देखा नहीं था, उन्होंने इसके बारे में पढ़ा नहीं था, तो वो क्या करने लगे, उसको जंगली जंगली नाम देने लगे, अलग अलग टाइप के उनको नाम देने लगे, किसके लिए, इस ऑटर के लिए, कि ये तो अलग अलग दिख रहा है। तो उन्होंने अलग अलग नाम क्या दिए, मिजबिल वॉज कॉल्ड, मिजबिल को क्या क्या बुलाया गया, उसको बुलाया गया अ बेबी सील। बेबी सील क्या होता है, सील मतलब कि एक एक टाइप की मछली होती है, तो एक आ, सील जो बड़ी वाली मछली होती है उसका बेबी सील बोला गया कि एक बेबी सील की जैसी है। फिर क्या बोला गया, एक स्क्रिल यानी कि गिलहरी जैसी। अब देखो थोड़ी थोड़ी गिलहरी जैसी भी दिखती है ना, तो थोड़ा थोड़ा इसको क्या बोल दिया कि गिलहरी जैसी दिखती है, तो एक स्क्रिल बोल दिया। अ वॉलरस, वॉलरस मीन्स क्या होता है, ये भी एक एनिमल होता है। अ बीवियर, ये भी एक एनिमल होता है, ये साउथ के साइड, दक्षिणी साइड मिलता है। तो इस तरह से एक अलग अलग जानवर जो होते हैं उनको बुला लगा कि यार ये तो कैसा दिख रहा है, ये तो बेबी की तरह दिख रहा है, ये स्क्विरल की तरह। ये क्वेश्चन आ सकता है बहुत इंपॉर्टेंट कि मिजबिल को किस किस नामों से बुलाया जाता था, तो ये कुछ नाम जो है आप ध्यान रखना, a baby seal, a squirrel, a walrus and a bear, ये कुछ नाम थे जिनकी वजह से जिस जो जो जिस जिस तरह से दिखता था, जिसको जैसा दिखता था, जैसे हम लोग किसको गिलहरी देखते हैं तो गिलहरी के लिए बोल सकते हैं ना कि अरे गिलहरी आ, कैसी दिख रही है, थोड़ी थोड़ी सी आ, नेवले जैसी दिखती है, हल्की हल्की सी, मतलब पीछे से हल्की हल्की सी जैसी दिखती है, या चूहे जैसी बोल देते हैं। कुछ ज-, जो जानते नहीं होंगे, जिनके वहाँ पे चूहा होगा वो गिलहरी को भी चूहा बोल देंगे कि अरे ये तो चूहे जैसी दिखती है। तो कभी ऐसी चीजें होती हैं जो हमें नॉलेज में नहीं होती। तो ऐसे ही ऑटर को पहली बार वहां पर देखा गया था, तो जो लोगों ने देखा वो लोग उसको अलग-अलग जंगली नामों से बुला रहे थे। और इस तरह से ये चैप्टर जो है हमारा कंप्लीट होता है। अब हम करेंगे कैरेक्टर स्केच, ठीक है। तो पहले एक बार चैप्टर को फिर से समझ लेते हैं कि चैप्टर में क्या था। एक मिजबिल यानी कि एक ऑटर था जिसका नाम रखा गया था मिजबिल। मैक्सवेल जो थे उन्होंने इसका नाम रखा था और उन्होंने बताया था कि कैसे वो एक पैट को जो कि कहीं और था, कहाँ, बसरा में रहता था, इराक, दक्षिणी इराक में बसरा में रहता था, और उसको वहां से यहाँ लेकर आया गया था इंग्लैंड में। और इंग्लैंड में भी उसने उस चीज़ को बहुत अच्छे से एंजॉय किया, सारी चीज़ें उसने खेली, किया, मज़ा किया। तो ये सब चीज़ें हमने इस चैप्टर में पढ़ी। सिंपल सा चैप्टर था। शुरू करते हैं इसका कैरेक्टर स्केच। वैसे यहाँ से कैरेक्टर स्केच आता नहीं है, पूछा नहीं जाता है, लेकिन हमको अगर पढ़ना होगा तो हम पूरे चैप्टर का कैरेक्टर स्केच देखेंगे। तो यहाँ पे दो ही हैं, एक तो हमारे मैक्सवेल है और दूसरे कौन है जो हमारे ऑटर हैं वो। ये दोनों ही कैरेक्टर स्केच इंपॉर्टेंट है यहाँ पर और दोनों के बारे में ही बात की गई है। तो देखते हैं, जो मैक्सवेल थे उनका पूरा नाम था गैविन मैक्सवेल और यही आपके ऑथर भी हैं, ठीक है, यही आपके चैप्टर के जो जिसे राइटर कहते हैं वो भी यही हैं। Maxwell was a naturalist and the author best known for his work with otters. Maxwell जो थे वो प्रकृति को पसंद करने वाले बहुत अच्छे व्यक्ति थे और वो बहुत ही बेस्ट थे और अपने काम को जो है उन्होंने किस तरह से करना कि एक ऑटर के साथ वो किस तरह से रहे, क्योंकि देखो हम पेट को ले लें ये बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि उसके लिए आपको भी रिस्पॉन्सिबल होना पड़ता है। आप किसी पेट को लेकर के आ रहे हो अपने घर में तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उसका अच्छे से ख्याल रखो। अदरवाइज अगर आपको लगता है कि नहीं मैं उसकी केयर नहीं कर सकता तो आपको पेट रखने ही नहीं चाहिए। अगर आप रख रहे हो तो उसका बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए, अदरवाइज नहीं रखो, क्योंकि अगर आप उसकी केयर नहीं करोगे तो वो गंदा हो जाएगा, वो गंदा होगा तो उससे बहुत सारे इन्फेक्शन होंगे, वो इन्फेक्शन आपको भी हो सकते हैं। तो इसीलिए अगर आप किसी भी पेट को घर पर लेके आ रहे हो तो वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और ऑथर यहाँ पे बहुत ही अच्छे थे किसके साथ, ऑटर के साथ। Maxwell's famous book Ring of Bright Water, ठीक है, ये बुक का नाम है, 1960 describes how in 1956 he brought a smooth coated otter back from Iraq and raised it is the Camusfeàrna at Sandringham Bay on the west coast of Scotland. यहाँ पे क्या बताया है कि, अ, मैक्सवेल की एक फेमस बुक है जिसका नाम क्या था, रिंग ऑफ ब्राइट वाटर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कहाँ से जो था उस बुक में, इस बुक जो ये फेम-, फेमस बुक थी किसकी, मैक्सवेल की, उस बुक में जो कि 1966 में, 1960 में आई थी, वहाँ पर डिस्क्राइब किया गया था कि कैसे 1956 में वो क्या लेकर आए थे, एक स्मूथ कोटेड क्या थे, एक ऑटर जो थे उसको लेकर आए थे, कहाँ से लेकर के बैक आए थे, फ्रॉम इराक, इराक से आए थे, and raised it is in the, और उसको कहाँ ले, वो जो कहाँ, कहाँ लेकर आए, Camusfeàrna at the Sandringham Bay of the west coat, uh, coast of Scotland, Scotland में वो लेकर आए थे। तो ये जगह जहाँ से इराक से वो अपने एक ऑटर को लेकर आए थे। तो आप देखो अगर कैरेक्टर स्केच में अगर आप लिखो तो जरूरी नहीं आपको इतने टफ टफ वर्ड्स लिखने हैं, आप सिंपल सिंपल लिख सकते हो कि मैक्सवेल क्या थे, एक नेचुरलिस्ट थे, ठीक है, और उनकी जो वो नेचर से बहुत प्यार करते थे, उनको पैट बहुत अच्छे लगते थे। और मैक्सवेल जो थे, अ, एक फेमस बुक से वहाँ, वहाँ से इनके लिए क्या लिया गया था, ये, अ, आर्ट, ये जो बुक का जो आर्टिकल है ये यहाँ वहाँ से लिया गया था, तो यहाँ तक लिख सकते हो। नेक्स्ट आगे, ही टुक द ऑटर, उसने वो टुक, अ, एक ऑटर लेकर आए और ऑटर का नाम उन्होंने क्या रखा, Mijbil, to the London Zoological Society where it was decided that this was a previously unknown subspecies of the smooth coated otter. अब ये क्या बता रहे हैं कि जो मिजबिल जो थे, जिसको, अ, मिजबिल यानी कि ऑटर जिसका नाम उन्होंने क्या रखा था, मिजबिल रखा था, उन्होंने लंदन की जूलॉजिकल जो सोसाइटी है वहाँ पर बताया गया था कि डिसाइड किया गया था ये क्या है, ये पहले से जिस ऐसा, ऐसा प्राणी है जिसका नाम डिसाइड नहीं हुआ है, अननोन सब स्पीसीज मतलब जाति, स्पीसीज मतलब होता है जाति, ठीक है, जो, आ, आ, जिनको क्या बोलते हैं, <clears throat> जो जानवर होते हैं उनकी भी ऐसी अल-, प्रजातियाँ होती हैं, तो प्रजाति ही है। तो ये अननोन प्रजाति है, यानी जिसके बारे में पूरी तरह से पता नहीं था, पूरी तरह से नाम नहीं दिया गया था। अगर आपने साइंस में साइंस पढ़ते होंगे तो आपको पता होगा कि प्रजाति होती है अलग-अलग तरह की प्राणियों, अ, जीवों में भी। तो ये एक ऐसी प्रजाति थी जिसका नाम डिसाइड नहीं हुआ था पहले से ही, तो उस तरह की चीज थी जिसको इन्होंने नाम दिया था कि एक ऑटर, एक उसका नाम दिया गया ऑटर, जिसपे क्या था, एक स्मूथ कोटेड की हुई एक उनकी स्किन थी, क्योंकि ये बहुत ही ऐसे फरी फरी सा था, बहुत ही अलग सा था स्किन उसकी, एकदम से बिल्कुल स्मूथ सी, बिल्कुल आराम से चल जाने वाली ऐसी उसकी स्किन थी। Maxwell named it Mijbil, Maxwell ने उसको क्या नाम दिया था, मिजबिल दिया था। ही एक्सरसाइज्ड मिजबिल, वो क्या करवाता था, एक्सरसाइज करवाता था मिजबिल को on the, on a lead as if he had been a dog. वो उसको ऐसे एक्सरसाइज कराता था जैसे वो अपने डॉगी को करवाता था ना, वैसी ही एक्सरसाइज वो किसको कराता था, ऑटर को कराता था।
Maxwell's life change due to the presence of the otter. और मैक्सवेल की लाइफ क्या हो गई, चेंज हो गई जब किसकी प्रेजेंस हुई, जब उस ऑटर की मौजूदगी थी, उस समय ऑटर की, ऑथर की जो लाइफ है वो चेंज हो चुकी थी। तो यहाँ से अगर मेन मेन पॉइंट अगर आप निकालोगे, वैसे तो आता नहीं है कैरेक्टर स्केच यहाँ से, बट हम पढ़ रहे हैं तो आप फर्स्ट लाइन लिख सकते हो, सेकंड लाइन लिख सकते हो, ठीक है, और यहाँ से कॉर्ड ये वाली चीज़ लिख सकते हो, और ये वाली लाइन बहुत अच्छी है, ये लिख सकते हो। अगर सिंपल सिंपल अगर आपको लिखना है, कैरेक्टर स्केच अगर आ जाता है तो आप यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट देखते हैं हम इसका दूसरा जो कि हमारा मेन पार्ट है, जो कि ऑटर है। उस ऑटर के बारे में भी कैरेक्टर स्केच आ सकता है क्योंकि चैप्टर का नाम ही उसके ऊपर है, Mijbil The Otter, तो उसका भी हम कैरेक्टर स्केच देख लेते हैं। Mijbil The Otter का कैरेक्टर स्केच देखो क्या है। The otter Mijbil was in fact of a species previously unknown to science. Mijbil जो था वो एक ऑटर था जो कि क्या था, एक ऐसी प्रजाति थी प्रीवियसली पहले जिनको कोई जानता नहीं था साइंस की लैंग्वेज में। ये ऐसी प्रजाति थी जिसके बारे में ज़्यादा साइंस में नहीं कोई जानता था। एट लास्ट it was, फिर क्या हुआ, जब साइंस में पहले इसके बारे में किसी को पता नहीं था, फिर लास्ट में क्या हुआ, वहां इसको एक नाम दिया गया जिसका नाम क्या दिया गया, क्रिश्चियन लुट्रोगल पर्सिपिसिलिटा मैक्सवेल, मैक्सिवेली बाय जूलॉजिस्ट। जूलॉजिस्ट के द्वारा इसको एक नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया, ये देखो मैंने बोला था नाम थोड़ा सा टफ है, तो ये नाम आप लिख लिख के याद कर लेना, लुट्रोगेल प्रिसिलिटा मैक्सवेली, ठीक है। तो ये इनको नाम दिया गया जूलॉजिस्ट ने। ही रिसेंबल्ड, ये रिसेंबल यानी कि मिलता जुलता था, लाइक अ वेरी, ठीक है, ये मिलता जुलता था किससे, like a very small imaginary dragon of the middle ages. और ये कैसा दिखता था, ये थोड़ा थोड़ा सा मिलता जुलता होता था किसकी तरह, जो ड्रैगन होता है ना, जो हम इमेजिनरी करते हैं, जो कल्पना वाला जो ड्रैगन हमको दिखाया जाता है, उस टाइप के ड्रैगन की तरह ये थोड़ा सा मिलता जुलता होता था, उसकी तरह दिखता था। It was like a chocolate brown mole, ऐसा दिखता था जैसे कि क्या है, चॉकलेट ब्राउन कलर के मोल, यानी कि इस पे क्या बने हुए, तिल बने हुए, ऐसा दिखता था कि जब उसकी स्किन देखते थे तो ऐसा लगता था कि उस पे क्या बने हुए, ब्राउन कलर के चॉकलेट कलर, जो चॉकलेट ब्राउन होता है उस कलर के क्या बने हुए, मोल बने हुए हैं। The main characteristic of an otter is to extend and spread every drop of water. और जो मेन अगर किसकी कैरेक्टर की बात करें ऑटर की, तो ऑटर जो था वो क्या करता था, बहुत ज़्यादा उसको मज़ा आता था और हर एक पानी की बूंद को वो इंजॉय करता था, उस चीज़ को स्प्रेड करना, फैलाना, उससे बहुत अच्छा लगता था। तो कैरेक्टरिस्टिक में अगर मेन बात अगर इसकी बात कहें तो इसकी मेन बात ये है, ठीक है। अगर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलूँ तो मैं ये वाला पॉइंट जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा टफ, लेकिन अगर Mijbil The Otter के लिए अगर आता है कैरेक्टर स्केच तो यहाँ पर हमको इसको मेंशन करना चाहिए। Last, the real game which Mijbil enjoyed most was, uh, jiggling with the small objects with his paws lying on his back. और क्या करता था वो, अ, उसका रियल गेम जो था वो क्या था, वो इंजॉय करता था सबसे ज़्यादा जो जिंगलिंग यानी कि छन छन वाली जो चीज़ें हैं विथ स्मॉल ऑब्जेक्ट, छोटे छोटे जो स्मॉल ऑब्जेक्ट्स होते थे उनको वो बजाता था, मतलब उसके, उसके साथ खेलना उसको बहुत पसंद था। और अपने पॉज यानी अपने पंजे जो हैं उनके साथ वो क्या करता था, ऐसे बैठ जाता था और बैक होकर के अपने पंजों से वो खेलता था। तो इस तरह की चीज़ें वो किया करता था। His favourite toys for his play were marbles, और उसका सबसे फेवरेट टॉयज जो थे वो क्या थे, मार्बल्स। मार्बल्स के साथ वो बहुत इंजॉय के साथ खेलता था। इस तरह से इनके कैरेक्टर स्केच में आप ये सारी लाइनें तो लिख ही सकते हैं अगर आ जाए तो, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दोनों का कैरेक्टर स्केच समझा। तो आई होप आपको चैप्टर अच्छे से क्लियर हो गया कि एग्जैक्टली चैप्टर में था क्या, चैप्टर में था कि भी ऑटर था, ये था, है ना, सारी चीज़ समझ में आ गई। अब आज हम आंसर राइटिंग नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम यहाँ से क्वेश्चंस बहुत सारे निकाल रहे हैं, तो इसलिए आंसर राइटिंग स्किप करके हम क्वेश्चन के आंसर्स देख लेते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस हैं और इनके आंसर्स किस तरह से लिखने होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, what experiment did Maxwell think Camus Ferna would be suitable for. क्या एक्सपेरिमेंट किया मैक्सवेल ने सोचा कि भाई मुझे करना चाहिए है कैमस फेरना में वुड बी सूटेबल फॉर, कि जो उसके लिए सूटेबल हो। तो मैक्सवेल ने सोचा, मैक्सवेल ने क्या सोचा कि Camus Ferna would be suitable experience of keeping on an otter as a pet. Maxwell ने क्या सोचा भाई, मैक्सवेल ने क्या एक्सपेरिमेंट करना चाहा, उसने सोचा, उसको क्या था कि भाई मेरा डॉग डेड हो चुका है, तो उसको था कि मुझे क्या चाहिए, एक ऑटर चाहिए। तो वहाँ से ये जो जगह थी कौन सी, कैमस फेरना, यहाँ से ऑटर लेना उसको सही लग रहा था क्योंकि यहाँ पर ऑटर होते हैं बहुत सारे। तो उसको यही था कि अगर मुझे एज अ पेट अगर ऑटर चाहिए तो मुझे यहीं से ही लेना चाहिए, वरना वो तो इराक घूमने गया था, काम से गया था, सॉरी घूमने नहीं गया था, काम से गया था, तो वो अपना काम करके आता था। लेकिन जो उसके मन में पहले से ही था कि मुझे एक ऑटर चाहिए, तो उसने अपने फ्रेंड को ये विश बताई, उसके फ्रेंड ने वो विश पूरी भी कर दी। तो ये चीज़ सही थी, वो एक्सपेरिमेंट सही था क्योंकि वहाँ से लाना ऑटर बेस्ट था। तो Maxwell thought that Camus Ferna would be suitable. अब देखो यहाँ पे हमने क्या किया है, क्वेश्चन में से ही लिया है, तो क्वेश्चन में से कैसे लिया है, व्हाट एक्सपेरिमेंट, तो एक्सपेरिमेंट क्या, उस एक्सपेरिमेंट का आंसर हमको लिखना है, तो उसको बाद में लिखेंगे, पहले उठाएँगे हमारा सब्जेक्ट। मैक्सवेल डिड है तो क्या करना होगा, इसके साथ थिंक के साथ क्या लगाएँगे, थॉट सेकंड फॉर्म लगाएँगे। तो वही चीज हमने की, Maxwell thought Camus Ferna would be suitable, would be suitable experience of keeping a otter as an pet, कि एक ऑटर जो है उसको हमें एज अ पेट रखना है, तो ये चीज उनको सूटेबल लगी। Now question number 2, Why does he go to Basra? वो बसरा क्यों गया? How long does he wait there? वहां पर उसने कितना टाइम वेट किया? एंड वाई, और क्यों किया? तो बसरा गया था क्या लेने के लिए, अपना जो मेल था उसका आंसर आए उसके लिए बैठा था वो। फिर दूसरा उसने जब वहां पे वेट किया, किस वजह से वेट किया कि जब तक उसका रिप्लाई आए, और बाद में उसका रिप्लाई आता है, फिर उसके बाद वो क्यों किया, क्योंकि उसको काम था। तो इस तरह से कुछ कुछ चीजें हुई थी, वो सारी बातें हैं। He goes to Basra, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बसरा वो क्यों गया था, क्योंकि हमको लगेगा कि शायद ऑटर के बारे में लिख सकते हैं कि ऑटर के लिए गया था, फिर वो अरब आए थे, वो उसको ऑटर देके गए। नहीं, वो मेन रुका क्यों था, वरना वो अपने फ्रेंड के साथ ही चला जाता, लेकिन उसके मेल का रिप्लाई नहीं आया था, इसलिए वो वहीं पर ही रुका था। He goes to Basra consult, consultate journal to collect and answer the mail from Europe. वो गया था कहाँ पर, बसरा गया था कंसल्ट करने के लिए, जो उसके जो जो भी कलेक्ट थे वो सारी चीजें, और जो आंसर्स थे उसके मेल के फ्रॉम द यूरोप, जो यूरोप से आए थे उनके आंसर्स आने के लिए वो वेट कर रहा था कि भाई यूरोप से जो आंसर आने हैं वो आ जाए तो मैं चला जाऊं। He waits there over a week, वो एक वीक से ज्यादा वहां पर रुका उस चीज का वेट करने के लिए। When he finds that his mail hasn't arrived, जब उसको पता चला कि भाई जो उसके मेल है वो अभी तक आए नहीं है, ही केबल्स टू इंग्लैंड, तो उसने क्या सोचा कि मैं अब क्या चलाऊं, इंग्लैंड चला जाऊं। It remains unresponsive for 3 days, he receives his mail after 5 days. और फिर क्या हुआ कि वो जो था कितने दिन रुका वहां पर, 3 डेज और रुका कि चलो अब आ जाएंगे रिप्लाई, और फाइनली उसको रिसीव हुए उसके मेल जो है आफ्टर 5 डेज के बाद, 5 दिनों के बाद जाकर के उसको उसके आंसर जो थे उनका मेल आ गया, जो उनको यूरोप से आना था। तो ध्यान रखना कि यूरोप से उसके आंसर आने वाले थे, उसके लिए वो वेट कर रहा था और उसके लिए वो 7 डेज वहां पर रुका और फाइनली उसको 5 दिन के बाद जो है उसको उसका मेल का रिप्लाई मिला। क्लियर? आगे बढ़े। Next question number 3, how does he get the otter? <clears throat> Does he like it? Pick out the words that tell you this. क्या कह रहे हैं, how does he get the otter, उसको ऑटर कैसे मिला, ठीक है। दूसरा पूछ रहे हैं कि डज ही लाइक इट, क्या उसको पसंद आए। आपको कुछ वर्ड्स के साथ हमको बताना है कि आपको ये चीज कैसे समझ में आई। तो देखो, he gets the otter through his friend, उसको जो ऑटर मिले थे वो किसके किसके थ्रू मिले थे, अपने फ्रेंड के थ्रू मिले थे। अब दूसरा पूछ रहे हैं कि डज ही लाइक इट, क्या उसको पसंद आए। तो जब हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते तो हम यस या नो में अपने आंसर को लिखते हैं, तो आप सिंपल लिख देंगे यस ही लाइक इट, हाँ उसको पसंद आए थे। नहीं पसंद आते no he don't like it, ठीक है, ही डजेंट लाइक इट बोलेंगे, ठीक है, don't he doesn't like it, but उसको पसंद आए तो yes he like it.
आगे pick out the words that tell you this. अब आपको इसने बोला है कि वो वर्ड्स हमको पिक करके बताओ जिसमें आपको एग्जैक्टली ये पता चल रहा है कि हाँ उसको पसंद आए थे। द वर्ड्स, वो शब्द, वो क्या थे, वो शब्द थे a thraldom to otter and otter fixations tell me this. Thraldom means क्या होता है, दास्ता। एक दास्ता किसकी, ऑटर की, and otter fixation tell me, और ऑटर के इस फिक्शन ने वो चीज जो है दिखा दी। तो इस तरह से वो वर्ड्स जो हैं जिससे पता चल रहा है कि उसको ये चीज पसंद आई थी, तो वो एग्जैक्टली ये वर्ड्स थे। ठीक है, आगे next question number 4, why was the otter named Maxwell's otter? क्यों ऑटर का नाम जो है उसने, ऑटर जो था उसका नाम जो है मैक्सवेल्स ऑटर क्यों कहा? क्योंकि वो मैक्सवेल का ऑटर था। जब वो कहाँ पर आया था, आ, अपने ज-, अपने घर के, अपने घर आया था इंग्लैंड, तो वहां पर सब लोग उसको कहते हैं ये किसका, किसका ऑटर है, ये मैक्सवेल का ऑटर है। तो ऐसा क्यों बोला गया था? The otter was named Maxwell otter because it was of a race previously unknown to science. क्या हुआ था कि इससे पहले साइंस में उसके लिए क्या बोला गया था कि इसका नाम क्या है, अननोन है, तो इसलिए, अ, लोग उसको, उसके नाम को जानते नहीं थे कि एग्जैक्टली क्या है ये। And was the length christened by zoologist Latrogale perspicillata maxwelli और मैक्सवेल्स ऑटर। और फिर बाद में जो है क्रिश्चियंस जो थे उनके द्वारा जूलॉजिस्ट में इसका नाम दिया गया था, जो कि ये नाम था, और इसको और क्या कहा गया है, मैक्सवेल्स ऑटर, यानी मैक्सवेल का ऑटर भी इसको कहा जाता है। तो इस तरह से इसका नाम दिया गया। तो मेन बेसिकली आपको ये नाम पूछा जा सकता है, ऐसे पूछा जा सकता है कि मैक्स, अ, जो इस क्वेश्चन को घुमा के भी दिया जाएगा कि ऑटर जो है उसको, अ, प्रीवियसली किस नाम से, मतलब क्रिश्चियंस में उसको किस नाम से बुलाया गया था, तब भी आप पूरा का पूरा यही आंसर लिख सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नेम से रिलेटेड कैरेक्टर स्केच में भी आ सकता है और इस तरह से क्वेश्चन भी आ सकता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। इनका कोई मीनिंग नहीं है, ये बस आप ऐसे याद कर लेना, मीनिंग होगा तो पता नहीं, लेकिन आपको उसका नाम जो है वो ऐसे ही साइंटिफिकली जो है ऐसे ही नाम आपको याद रखना है। Next question number 5, how was Mijbil transported to England? Mijbil को इंग्लैंड कैसे ट्रांसपोर्ट किया गया? तो उसको एक बॉक्स में डाल के डाल के लेके गए थे ना, तो जब उसको लेके गए तो उसको बॉक्स में लेके गए, फिर बाद में वो जख्मी हो गया था तो उस बॉक्स को खोला गया कि बोला कि इसको, आ, ऐसे ही नीज में बैठने दो। तो वो चीज़ जो है सारी चीज़ें यहाँ पर हैं, ठीक है। तो उसको कैसे लिखोगे? Mijbil was packed in a box as the airlines had directed the author. Mijbil को पैक किया गया था इन अ स्मॉल बॉक्स, लिख देना, ठीक है।
In a small box as the airlines, जैसा कि किसने बोला था, एज मतलब यहाँ पे क्या लिखा है, जैसा कि किसने बताया था, जैसा कि एयरलाइंस जो है उन्होंने डायरेक्टेड किया था, बताया था ऑथर को कि <clears throat> आपको क्या करना है, एक बॉक्स में जो है उसको पैक करना है, तो उसी तरह से उसने उसको पैक किया था मिजबिल को। As British Airlines did not allow pets on board, the author had to book a ticket on a different airline from Iraq to Paris and then Paris to London. फिर क्या हुआ, एक ब्रिटिश एयरलाइन जो थी उन्होंने तो अलाउ ही नहीं किया कि आपको जो है आप अपने पेट्स को अपने साथ लेके जा सकते हो, बोर्ड कर सकते हो। तो ऑथर ने क्या किया, ऑथर ने एक दूसरे टिकट जो है डिफरेंट एयरलाइन से बुक की और उसने उसको अलाउ कर दिया कि हाँ आप लेके जा सकते हो। तो उसने क्या किया, इराक से कहाँ गया पहले पेरिस, फिर पेरिस से कहाँ गया लंदन। ठीक है, पहले इराक से पेरिस, पेरिस से लंदन, इस तरह से वो अपने वहां पर पहुंचा और इस तरह से वो किसको लेके गया, अपने मिजबिल को लेके गया। तो मिजबिल को कैसे लेके गया, एक छोटे बॉक्स में लेके गया। पहले तो एक, एक एयरलाइंस जो कि ब्रिटिश एयरलाइंस थी उन्होंने अलाउड नहीं किया, फिर वो अनदर जो अनदर एयरलाइंस जो है उसके द्वारा वो लेकर के आया। ठीक है, आगे बढ़े। Next question number 6, what did Midge do to the box. Midge यानी कि मिजबिल जो है वो उसने क्या किया बॉक्स के अंदर, उसने क्या किया। तो बॉक्स के अंदर वो क्या हो रहा था भाई, छोटा बॉक्स था तो वो बहुत अनकंफर्टेबल हो रहा था, तो ऐसे ऐसे हो रहा था, फिर उसकी वजह से उसको थोड़ा सा घायल हो गया, उसको घाव हो गया, वहां से उसको ब्लड निकलने लगा। The box was lined with a metal sheet. Box जो था वो किससे कवर हो रखा था, एक मेटल शीट जो है उससे हो रखा था। मिज जो है डिडंट फील कंफर्टेबल। मिज जो था वो किससे था, इनकंफर्टेबल हो गया था। वो जो मेटल जो था उससे बनी हुई जो लाइन की हुई थी चारों तरफ से बॉक्स में, उससे वो बहुत ज्यादा अनकंफर्टेबल हो रहा था। In the box and try to escape, और वो ट्राई कर रहा था यहाँ से बाहर निकलने की, एस्केप मीन्स की बाहर निकलने की। तो इस चीज का वो ट्राई कर रहा था कि कैसे भी मैं यहाँ से बाहर निकलूं, क्योंकि वो उसको बहुत ज्यादा अनकंफर्टेबल फील हो रहा था। In his attempt to escape, जब वो इस तरह से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था, अटेम्प्ट मतलब कि ट्राई कर रहा था, कोशिश कर रहा था, Midge tore into the metal lining of the box and in the process hurt himself. और मिजबिल जो था उसने क्या किया, टोर मतलब कि फाड़ दिया जो मेटल लाइनिंग थी उसको, ठीक है, उसने उसको फाड़ दिया उस लाइनिंग को उस बॉक्स से, और वो इस चक्कर में जब वो उसको कर रहा था तो इस चक्कर में उसको क्या हुआ, मेटल की जो शीट थी वो उसको लग गई और उससे उसने अपने आप को क्या कर दिया, हर्ट कर दिया। तो इस तरह से वो हर्ट हो गया और जैसे ही हर्ट हुआ तो उसके वहां से फिर क्या निकलने लग गया, ब्लड निकलने लग गया। तो यहाँ पर क्या पूछा है कि बॉक्स में क्या कर रहा था, तो बॉक्स में ये सारी चीजें कर रहा था कि उसको वो बाहर निकल रहा था और अपना अटेम्प्ट कर रहा था उस वहां से बाहर निकलने के लिए, और जब बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था तो वो बॉक्स की जो लाइनिंग थी वो उसको लग गई और लगने से उसको हर्ट हो गया और ब्लड निकलने लगा। ठीक है, आगे बढ़े।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? Why did Maxwell put the otter back in the box? How do you think he felt when he did this? वो कह रहे हैं कि भाई जो मैक्सवेल था, अब वो क्या हो चुका था, ऑटर जो था वो घायल हो चुका था, उसको ब्लड निकल रहा था। अब उसकी फ्लाइट छूटने में दस मिनट ही थे, तो उसके पास दूसरा चारा नहीं था कि वो दूसरा बॉक्स लाए उसको पैक करे, नहीं तो उसकी फ्लाइट मिस हो जाती। अब उसके पास चारा नहीं था तो उसने क्या किया, उसको वापस से उसी बॉक्स में डाल दिया। जब उसको बॉक्स में डाला तो उसके लिए बोल रहे हैं कि why did Maxwell put the otter back in the box, क्यों उसको वापस में डाला, क्योंकि उसकी फ्लाइट का टाइम हो रहा था, उसको जाना था। And how how do you think he felt when he did this, और उसको कैसा फील हुआ होगा कि जब उसने उसको बॉक्स में डाला, तो एग्जैक्टली देखा जाए तो दुखी होगा। और वही चीज मैक्सवेल को भी हुई थी कि आपका पेट घायल है और जिस बॉक्स में वो अनकंफर्टेबल है, हम वापस से ही उसको उसी में डाल रहे हैं, तो बिल्कुल हमको हर्ट होगा। लेकिन टाइम के क्रंच की वजह से उसको जल्दी करना था तो उसने वो चीज़ की, लेकिन उसको अंदर से बहुत ज़्यादा दुख भी हो रहा था, वो थोड़ा सा अपसेट भी था। तो आंसर देखिए, as there was no other way to carry Midge to London, Maxwell put in the box again. तो उसके पास दूसरा चारा नहीं था, तो उसने क्या किया, मैक्सवेल, मैक्सवेल ने मिजबिल को वापस से उसी बॉक्स में डाल दिया। He must have felt pity, हाँ बिल्कुल उसको क्या हुआ होगा, उसको दुख हुआ होगा। On the way the other otter hurt himself, कि उसको जो ऑटर था उसका वो खुद से क्या हो चुका था, घायल हो चुका था। तो बिल्कुल उसने क्या फील किया होगा, उसको बड़ा दुख हुआ होगा, किसको, ऑथर को, मैक्सवेल को, कि ऑटर जो है उसने अपने आप को हर्ट कर दिया, लेकिन फिर भी मैं उसको उसी बॉक्स में डाल रहा हूँ क्योंकि वो जिसमें अनकंफर्टेबल है। Moreover he must be worried as well, और साथ ही साथ वो क्या था, वो वरिड भी था, चिंता भी था, चिंतित भी था कि उसको डाला था उसने, उसके पास कोई चारा नहीं था, लेकिन जब उसने उसको डाला तो उसके लिए वो टेंशन भी कर रहा था कि पता नहीं वो अंदर कैसे होगा, किस तरह से रहेगा। तो ये चीज़ें उसको अंदर से फील हो रही थी। तो क्या थिंक किया, वो थिंक के लिए आप यहाँ से लिखेंगे। और उसने मैक्सवेल को क्यों डाला, क्योंकि उसके पास कोई और चारा ही नहीं था, कोई और रीज़न ही नहीं था, वो कैसे उसको ले जाता, इसलिए उसने फिर से उसको बॉक्स में ही डाल दिया। सिंपल सिंपल वर्ड्स हैं, सिंपल सिंपल वर्ड से आपको अपने आंसर्स को लिखना है। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अपने सेंटेंस में जब भी हमें किसी चीज़ का रीज़न दिखाना है, इस वजह से ऐसा हुआ, तो वहाँ पर आप ऐसे वर्ड्स को यूज़ कर सकते हो। ठीक है, next question, question number eight, why does Maxwell say the air hostess was the very queen of her kind? Maxwell ने क्यों कहा कि जो एयर होस्टेस थी वो बहुत ही एक क्या थी, the very queen of her kind, मतलब दयालुता में वो एक रानी की तरह थी, बिल्कुल उसके जैसी दयालु तो कोई है ही नहीं। ऐसी चीज उसने क्यों कही, क्योंकि जब वो अंदर आ रहा था प्लेन में तो उसने एयर होस्टेस को सारी बात बताई, तो एयर होस्टेस ने उसको सजेस्ट किया कि आप इसको बॉक्स से निकाल के अपनी नीज के पास रख दो ताकि ये कंफर्टेबल फील करे। तो यही चीज़ उसको बहुत अच्छी लगी, क्योंकि अंदर से तो मैक्सवेल को भी लग रहा था कि ऑटर जो है अंदर अनकंफर्टेबल फील कर रहा है और उसको भी मज़ा नहीं आ रहा था। तो जब एयर होस्टेस ने उसको ऐसे कहा तो उसे बड़ा अच्छा लगा कि एयर होस्टेस कितनी हेल्पफुल है और कितनी केयरिंग है, जो हर चीज़ को समझती है। The air hostess was very sympathetic after listening the Maxwell story. Maxwell ने जब अपनी पूरी बात बताई तो उसको सुन करके वो बहुत ज़्यादा संवेदनशील हो गई। She understood, वो समझी how he might be feeling and then give him permission to take the otter out of the box. और उसने क्या किया, उसने उस फीलिंग को समझा और उसने समझा कि भाई ये बिल्कुल कितना अलग फील होता है एक पैट को उसके अंदर रखना। और फिर उसने क्या दिया, उसने परमिशन दे दी उसको कि तुम ऑटर को जो है बॉक्स से बाहर निकाल सकते हो। Due to all this Maxwell refer as her the very queen of her kind. और इन सब चीज़ों में उसने क्या बताया, उसने ये कहा कि जो एयर होस्टेस थी वो कैसी थी, the queen of her kind. ठीक है, आगे बढ़े, लास्ट क्वेश्चन करते हैं हम, इसके बाद हम इस क्लास को एंड कर देंगे। लास्ट क्वेश्चन क्या है, question number 9, what happened when the box was opened? क्या हुआ जब बॉक्स खुला? तो जैसे ही बॉक्स खुला, ऑटर जो है यहाँ वहां भागने लगा और सारे पैसेंजर डरने लग गए। As soon as the box was opened, Midge ran out. Midge था वो भाग गया। Then it ran all over the place scaring all the passengers. और उसने क्या किया, सारी जगह यहाँ वहाँ भागने लगा और जितने भी लोग थे उन सबको, जितने भी पैसेंजर्स थे उन सबको क्या कर दिया, डराता रहा। It created a chaos and the most of the people in the plane got scared. और उसने क्या कर दिया, पूरा एक हड़बड़ी मचा दी और सभी लोग, ज़्यादातर लोग जो हैं वो प्लेन में क्या होने लग गए, डरने लग गए कि अरे यार हमारे यहाँ तो नहीं होगा, कोई प्लेन में चूहा छोड़ दे तो क्या होगा, हालत ख़राब हो जाएगी, क्योंकि चूहा इधर उधर भागेगा तो हम सब भी क्या करेंगे, डरने लग जाएंगे। तो जो मिजबिल था वो भी यहाँ वहाँ भाग रहा था और सब लोग जैसे कि डरे हुए थे। और फाइनली वो उनको कहाँ मिल जाता है, एक टर्बन इंडियन जो थे उनकी, अ, पास में उनको मिल जाता है, कौन, ऑटर। तो ये सब चीज़ें जो हैं हो रही थी जब बॉक्स को खोला गया। तो आप यहाँ पे वो वाली इंडियन टर्बन वाली लाइन जो है वो भी ऐड कर सकते हो अपने आंसर में कि फाइनली वो कहाँ पर मिला था। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है, chapter number 8 Mijbil the otter. मिलेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर में, वहां से हम फिर से आंसर राइटिंग शुरू करेंगे, क्योंकि ये चैप्टर हुआ नहीं था तो मैंने सोचा कि इसके क्वेश्चन आंसर्स आपको अच्छे से बता दूं कि किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि अगर राइटिंग में करते हैं तो हम 3 4 5 कर सकते हैं, ज़्यादा ज़्यादा, इससे ज़्यादा नहीं कर पाते हैं, तो क्लास बहुत लंबी हो जाती है। तो इसलिए हमने क्वेश्चंस ले लिए थे इसके। आगे हम आंसर राइटिंग फिर से स्टार्ट करेंगे। जो चैप्टर्स नहीं हुए हैं मैं ट्राई करूंगी उनके और भी क्वेश्चन, जैसे आज मैंने कुछ ज़्यादा क्वेश्चन ले लिए, इसके बाद और ज़्यादा क्वेश्चन लूँ ताकि आपके क्वेश्चंस कवर हो जाएं, जिससे आपका चैप्टर पूरी तरह से कवर हो जाए और आपको एक आइडिया भी लग जाए कि कौन से क्वेश्चन किस किस तरीके से आते हैं। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में जहां पर हम करेंगे नेक्स्ट चैप्टर। तो वो thank you so much, bye bye and take care.